Aadhaar card document update. जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे आधार कार्ड में जो document है कौन-कौन से यहाँ पर दस्तावेज को आप अपलोड कर सकते हैं। जिन लोगों ने यहाँ पर 2015 से पहले 2011, 2012, 2013 एंड 2014 में जिन लोगों ने आधार कार्ड बनवाया गया था उन लोगों को आधार कार्ड को अपने document यहाँ पर अपडेट करने होंगे। किस तरह से आप अपने आधार कार्ड को डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हैं वो भी फ्री में। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको यही बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर वेलकम टू माय आधार, हम इसकी साइट पे आधार माय आधार की साइट पे आ चुके हैं। सर्वप्रथम सबसे आपको पहले लॉगिन कर लेना है। तो अब हम यहाँ पर लॉगिन पे बटन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे यहाँ पर 12 डिजिट हमें यहाँ पर आधार कार्ड फिलिप करना होगा। उसके बाद यहाँ पर हम कैप्चर कोड डालेंगे और यहाँ पर सेंड पे क्लिक करेंगे। हमारे यहाँ पर आधार कार्ड में यहाँ पर जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उसी पे यहाँ पर ओटीपी जाएगी और उसके बाद यहाँ पर चार सिक्स डिजिट का जो पासवर्ड आएगा वो हम यहाँ पर एंटर करेंगे और यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर लॉगिन नाउ पर बटन पे हम यहाँ पर क्लिक। लेफ्ट साइड में आप यहाँ पर देखेंगे हमारा यहाँ पर आपका फ़ोटो नज़र आ जाएगा। आप जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर नाम और यहाँ पर डेट ऑफ ईयर आपको यहाँ पर आ जाएगा। आपका आधार नंबर जैसे आप यहाँ पर फिलिप करेंगे तो आपका यहाँ पर प्रॉपर आपका एड्रेस आ जाएगा, कौन से आप ग्राम से कौन से स्टेट से आप यहाँ पर निवास करते हैं। जैसे आप इसको क्लिकेंगे तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में आपको अपनी लैंग्वेज भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, हिंदी इंग्लिश जिसको भी आपकी लैंग्वेज चाहिए। आप इस सर्विस के माध्यम से आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, पीवीसी आधार कार्ड को ऑर्डर कर सकते हैं और यहाँ पर काफ़ी सारी सर्विसेज हैं जिसको आप यहाँ पर लाभ उठा सकते हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो डॉक्यूमेंट अपडेट का है वो यहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट को अपडेट कर सकते हैं प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के तौर पे और प्रूफ ऑफ एड्रेस के तौर एड्रेस के तौर पे, जिसे हम पी ओ ए कहते हैं। इस डॉक्यूमेंट को आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे। जिन लोगों का यहाँ पर 2015 से पहले जिन लोगों ने अपने आधार कार्ड बनवाए हैं उसके बाद कोई भी अपडेट नहीं किया हुए हैं वो अपने यहाँ पर डॉक्यूमेंट को अपडेट करना होगा। यहाँ पर आप आधार कार्ड को डॉक्यूमेंट अपडेट को दो तरह से कर सकते हैं। आपको यहाँ पर या तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं या फिर आपको किसी भी आधार सेंटर पे जाकर अपने डॉक्यूमेंट अपडेट को कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको हम जो दूसरा प्रोसेस है, आपको घर बैठे अपने डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। कौन सी तारीख तक? यहाँ पर चौदह छः दो हज़ार तेईस तक। उससे पहले आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट है। पहले यहाँ पर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का चार्ज को निर्धारित किया गया था, लेकिन उसके बाद उस चार्ज को फ्री ऑफ कॉस्ट कर दिया गया है। चौदह छः दो हज़ार तेईस के पहले आप लोगों ने जो अपडेट कर देंगे तो उसमें आपको कोई चार्जेस देना नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर जो यू आई डी की सर्विसेज है वो यहाँ पर कोई चेंजेस ला सकती हैं। जैसे कि हम यहाँ पर जो ऑनलाइन के माध्यम से जाएंगे तो यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ का चालान कटना था और आप यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट अपडेट का आपके खुद से जो करेंगे वो आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ को निर्धारित किया गया था। लेकिन अभी जो अपडेट आया है न्यू अपडेट, उसमें डॉक्यूमेंट अपडेट में आपको कोई भी यहाँ पर चार्जेस नहीं देना है, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। तो अब हम जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे डॉक्यूमेंट अपडेट पे क्लिक करने के बाद हमारे पास इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर पूरा नोटिफिकेशन के देख सकते हैं। You have के received strength and you Aadhaar is updating document in your database और सब्सिट्यूटिंग लेटेस्ट प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, जिसे हम पी ओ आई कहते हैं, और प्रूफ ऑफ एड्रेस के तौर पे आपको यहाँ पर अपडेट करने होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं this service is free of cost till of चौदह छः दो हज़ार तेईस तक यहाँ पर टिल है। अब इसको हम इसको नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपडेट को करना होगा। और हम यहाँ पर फिर से आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आप अपना नाम चेकआउट कर सकते हैं। यदि यहाँ पे डेमोग्राफिक अपडेट है, ये please verify your demographic updates detail, आपका नाम, आपका यहाँ पर जेंडर आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आपकी यहाँ पर आ जाएगी और आपका प्रूफ जो एड्रेस है वो भी आप यहाँ पर आ जाएगा। अब आप यहाँ पर नीचे की साइड टच करेंगे, आपको वेरीफाई पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर नेक्स्ट बटन के लिए ऑप्शन आ जाएगा। अब जब नीचे की साइड आप यहाँ पर देख सकते हैं, if you there is mismatch of any your detail please update your demographic update, name, address, date of birth और gender in click and here. आप यहाँ पर आपके नाम में और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ में, आपके यहाँ पर जेंडर में और यहाँ पर एड्रेस में कोई करेक्शन है तो आप यहाँ पर खुद से ही घर बैठे आप करेक्शन कर सकते हैं। किस तरह से करना है वो हम आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो दे रखी है, आप वहाँ पर उसको डायरेक्ट क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं कि कैसे कैसे आप यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। और यहाँ पर हम इसको नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद हमारे पास इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको ऊपर की साइड देखेंगे, आपको एस आर एन, ये आपको प्रूफ ऑफ एड्रेस के तौर पे आपका एक एस आर एन नंबर, जो डॉक्यूमेंट अपडेट का एक एस आर एन नंबर जनरेट हो जाता है। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से आपको अपलोड करना है। यहाँ पर आप गाइडलाइन के तौर पर देख सकते हैं अपलोडिंग फॉर डॉक्यूमेंट, यहाँ पर लेस या दो एम बी से नीचे आपको यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करने होंगे। सपोर्टेड फाइल your J P E G में, पी एन जी और पी डी के पी एफ के फॉर्मेट भी आपके पास चल जाएगी। अब यहाँ पर आपको दो डॉक्यूमेंट आपको करना है, जिसे हम पी ओ आई कहते हैं और प्रूफ ऑफ एड्रेस भी कहते हैं। और यहाँ पर आप पी ओ आई जिसे हम प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी भी कहते हैं, उसमें आप क्या-क्या डॉक्यूमेंट लाएंगे। अब यहाँ पर जो लिस्ट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप पैन कार्ड लगा सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड सकते हैं, मार्कशीट लगा सकते हैं, काफ़ी सारी जो है वो आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपडेट उसमें लगा सकते हैं। अब जैसे हम यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर मार्कशीट लगाएंगे, हम इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद अपडेट नाउ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंटिन्यू टू ए फोटो पे अपलोड करेंगे। जहाँ भी, भी आप यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन है, आप यहाँ पर डायरेक्ट फोटो भी क्लिक करके अपना यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास जो कैमरा है, जो फ़ोन है, वो काफ़ी हाई क्वालिटी में चार एम बी के में आता है। आप उसको जैसे डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आपको एम बी में कम होना चाहिए, दो एम बी से यहाँ पर मैक्सिमम दो एम बी होनी चाहिए। आप यहाँ पर फाइल पे जाके आपका भी जहाँ पर भी फ़ोटो पड़ा होगा वो आप यहाँ पर फ़ोटो ले सकते हैं और उसको अपलोड कर सकते हैं।
अब हम यहाँ पर उसको पीडीएफ फॉर्मेट में ही आपको अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर प्रूफ ऑफ एड्रेस के तौर पे भी आपको जो भी कोई सा भी document आप लगा सकते हैं, दोनों में एक ही document लगा सकते हैं। एड्रेस के लिए जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं एड्रेस में कौन कौन से यहाँ पर document आ रहे हैं। यहाँ पर S T S C, O B C, ration card, P D F और एम एल ए जो गैजेटेड ऑफिस रहता है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट रहता है, उसमें भी अब वो भी आप लगा सकते हैं। वोटर आई डी कार्ड लगा सकते हैं। वाटर बिल में भी जो भी नॉट ओल्डर देन इस थ्री मंथ का जो पुराना नहीं होना चाहिए, ये भी आप वाटर बिल भी लगा सकते हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल है वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। लगाने के बाद यहाँ पर इसको ओके करेंगे, अपलोड करेंगे और ओके करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपके document यहाँ पर अपडेट हो जाएंगे। तो जिन भाइयों ने यहाँ पर अपने आधार कार्ड को डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं कराए हैं उन लोगों के आधार कार्ड को इनएक्टिव कर रही है आधार वाली सर्विस। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। आपके अपने आधार कार्ड को 2015 से पहले जिन लोगों के अपने आधार कार्ड बने हैं उसको यहाँ पर अपडेट करवाएं। अपडेट करवाने के बाद उसको यहाँ पर डेमोग्राफी अपडेट जरूर रखें। आपके नाम और डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस में प्रूफ आपको ठीक से आपको रखना होगा। आपको कोई भी करेक्शन नहीं करना है। और यहाँ पर अब हम यहाँ पर और भी सर्विसेज जान लेते हैं किस तरह से हम यहाँ पर, जैसे कि हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपडेट कर रहे हैं तो यहाँ पर एक जो डॉक्यूमेंट अपडेट का एक रिक्वेस्ट आ जाएगी कि आपने क्या-क्या रिक्वेस्ट किया है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो सर्विसेज है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि यहाँ पर आधार कार्ड के माध्यम से ऑनलाइन आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर इसी के माध्यम से हम अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर अपने ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड को भी ऑर्डर कर सकते हैं और यहाँ पर अपने नाम को, जेंडर को, डेट ऑफ बर्थ को और एड्रेस को भी अपडेट कर सकते हैं, वो भी अपने घर बैठे। और उसके बाद यहाँ पर आप जनरेट वर्चुअल आईडी भी जनरेट कर सकते हैं। आप अपने आधार कार्ड को भी लॉक कर सकते हैं। यदि आप यहाँ पर आधार कार्ड को लॉक कर देते हैं तो आपके आधार कार्ड को कोई यूज़ नहीं कर सकता है, क्योंकि जो वो लॉक हो जाएगा उसको अनलॉक करने के बाद ही आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ऑथेंटिसिटी की हिस्ट्री आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड की हिस्ट्री क्या है। जैसे कि आपके ने अपने आधार कार्ड को कब कब यहाँ पर यूज़ किया है वो आप हिस्ट्री भी यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर ऑफलाइन ई के वाई सी भी निकाल सकते हैं। ऑफलाइन ई के वाई सी यहाँ पर गवर्नमेंट के लिए दस्तावेज में यहाँ पर चाहती है। जिस तरह से आप यहाँ पर ऑफलाइन ई के वाई सी एक पेपर होता है वो एक कोड के फॉर्म में रहता है और ई के वाई सी आप डाउनलोड करके उसमें फोर डिजिट का जनरेट करके आप यहाँ पर कोई भी आ, जो गवर्नमेंट की सेवा में वो यहाँ पर आप लगा सकते हैं। और यहाँ पर आप पेमेंट हिस्ट्री पे जब जाएंगे तो आपकी पेमेंट हिस्ट्री कब को ये वो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। अब आपको एक और ऑप्शन है यहाँ पर हेड ऑफ फैमिली के माध्यम से अभी आप यहाँ पर रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। आपके हेड ऑफ फैमिली के माध्यम से आप जब रिक्वेस्ट डालेंगे तो यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड में जो करेक्शन कर रहे हैं वो हेड ऑफ फैमिली के माध्यम से आप कर सकते हैं। और जो लास्ट ऑप्शन है डॉक्यूमेंट अपडेट के बारे में हम आपको बता चुके हैं किस तरह से आपको अपने आधार कार्ड को अपडेट करना है, डॉक्यूमेंट अपडेट को, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और प्रूफ ऑफ एड्रेस भी यहाँ पर अपडेट करने हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें। यदि आपकी और भी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम आपका रिप्लाई देने का प्रयास जरूर करेंगे।
ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो और यहाँ पर नॉलेज देखने के लिए आपके अपने channel digital suchna YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और आप साथ में आपके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करना है। Thank you so much.